तुम मुझे यूँ जला न पाओगे जली लंका मेरी जला मैं भी तुम भी एक दिन जलाए जाओगे ओ तुम मुझे यूँ अब सुनना रावण कहता है कि तुम मुझे इल्जाम देते हो कि मैंने सीता हरन किया मैंने मा सीता का हरन किया इसलिए मैं बुरा हूँ लेकिन मैंने सीता का हरन भी अपने लिए नहीं किया सीता का हरन करने के पीछे भी कारण था क्या कारण था सुनिएगा कहता है रावण मैंने सीता हरी हरी के लिए राक्षस कुल की बेहतरी के लिए समझ में आया मैंने सीता का हरण इसलिए किया क्योंकि मैं सीता का हरण नहीं करता तो राम का इस धर्दी पर अवतार लेना बेकार हो जाता राम ने अवतार लिया ये सोच कर कि मैं धर्ती पर जाकर राक्षसों का नाश करूँगा रावण का मत करूँगा और अगर रावण सीता को हर कर नहीं लाता तो शायद राम कभी रावण और राक्षसों तक पहुँच ही नहीं पाता मैंने तो राम का रास्ता साफ किया है मैंने सीता हरी हरी के लिए राक्षस कुल की बेहतरी के लिए मैंने प्रभू को रुलाया वन्वन में मैं तुम प्रभू को रूलाया ना पाओगे हो तुम मुझे यू और सबसे सुन्दर पंक्ती लगती है मुझे सबसे सुन्दर पंक्ती सुनिएगा क्या कहा रावन ने आज रावन से राम डलते हैं आज लक्षमन ही सीता हरते हैं सही बात है सही बात है कलियुक के इंसान बड़े उचलते हुए राजी होते हैं रावन को जला दिया मा का हरन किया मा का हरन किया रावन ने कहा रे बोले बेवकूफो मुझे दो पता था कि मैं जिसे हर कर ले जा रहा हूं मेरी मा है लेकिन तुम कलियुक के इंसान क्या करते हो आज सगा भाई तुम पर भरोसा नहीं कर सकता क्यों? आज रावन से राम डलते हैं आज लक्षमन ही सीता हरते हैं आज घर घर में छुपे है रावन आज घर घर में छुपे है रावन आज कितनों को तुम लगाओगे हो तुम मुझे यूँ अच्छा लगा? एक अंत्रा और है सुनोगे? पूरा करें? सुनिएगा अन्तु में क्या कहा रावन ने? सबसे सुन्दर बाद सबसे सुन्दर बाद क्या?